नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं इस पर नए नए कंटेंट लेकर के आता रहता हूं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा है कि आप किस तरीके से अपनी गाड़ी का फ्यूल बचा सकते हैं। सीएनजी से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई हैं जो पहले से अपलोड करके रखी हैं, उनमें आप बहुत सारी चीज़ जान पाएंगे। तो इसी में एक कड़ी और मैं जोड़ रहा हूँ, और ये कड़ी ये है कि दोस्तों कि अगर आप अपनी गाड़ी को ev में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप जो है सीएनजी किट के रेट पे ही अपनी गाड़ी को, यानी कि सीएनजी किट के एक बराबर रुपए के बराबर ही आप अपनी गाड़ी को ev में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव लेकर के आई है कंपनीज जो है बहुत ज़्यादा इस समय पर आप देख ही रहे हैं कि नए नए इन्वेंशन सामने आ रहे हैं। जिस तरीके से पेट्रोल के, डीजल के प्राइस जो है इतने ज़्यादा हाइक हो गए हैं, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए किस तरीके से आम आदमी की पॉकेट पे कम से कम जोर पड़े, किस तरीके से हम जो है ये डिपेंडेंसी जो है कम कर सकें पेट्रोल और डीजल पे जो सबसे ज़्यादा है इस समय पर। तो दोस्तों, नई नई कंपनीज आ रही हैं, नए नए इनोवेशंस हो रहे हैं कि कैसे एग्जिस्टिंग गाड़ियों को, एग्जिस्टिंग कार्स को हम ev में कन्वर्ट कर सकते हैं कम से कम प्राइसेस में। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम वही जानेंगे कि हम कैसे कम से कम रुपए में, यानी कि एक सीएनजी किट के प्राइस में हम ले सकते हैं EV hybrid kit, जो आपकी कार में लग सकती है और जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं और कुछ एक डिमेरिट्स भी हैं जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव मैं आप टाइम टू टाइम इस चैनल पर लेकर के आता रहता हूँ। और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं। तो ये जो मैं बता रहा हूँ, जिस कंपनी ने ये सी एन, ये जो रेट्रोफिट Hybrid Kit बनाई है, ये है फोक्स मोटर। जी हाँ, फोक्स मोटर, इसका GHAZIABAD में भी ऑफिस है। और ये जो किट है ये बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। जो प्रीवियस किट मैंने बताई थी अपनी वीडियोस में, प्रीवियस जो आ रही थी जिसमें कि इंजन को हटा दिया जाता था, मतलब बेसिकली इंजन को हटा के प्योरली ev में कन्वर्ट करना, जिसकी रेंज भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, पाँच से छः लाख रुपए के लगभग का उसका एक्सपेंस आ रहा था। बट ये जो है ये भारत सरकार से अप्रूव्ड है, ए आर ए आई सर्टिफाइड है ये रेट्रोफिट EV hybrid जो किट है, और साथ ही साथ प्राइस में भी बहुत ज़्यादा कम है। इसका जो प्राइसिंग है वो सत्तर हज़ार से एक लाख रुपए का खर्चा आता है। और इसके बारे में विस्तार से हम जानकारी इस समय पे ले लेते हैं कि क्या-क्या इसमें रिक्वायरमेंट होगी, कौन सी गाड़ी में फिट हो सकती, कितना इसका माइलेज रहने वाला और किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना। तो देखिए दोस्तों, ये जो किट आएगी आपकी एग्जिस्टिंग कार्स में लग सकती है जो कि बी एस टू से ऊपर के नॉर्म्स फॉलो करती हो, यानी कि उन्नीस सौ नब्बे के बाद की जितनी भी कार्स बनी है या बी एस टू से ऊपर की जितनी भी गाड़ियां हैं, चाहे वो मारुति की हैं, हुंडई की हैं या कोई सी भी कंपनी की गाड़ियां जो कि प्राइवेट व्हीकल्स हैं, यानी कि हैवी व्हीकल्स नहीं होने चाहिए, Hybrid Kit आप इसमें लगवा सकते हैं। तो इसका क्या, किस तरीके से काम करेगी मैं बता देता हूँ।
दोस्तों, इस किट के साथ एक आपको बैटरी पैक मिलता है, एक इलेक्ट्रिक मोटर मिलता है और एक कंट्रोलर मिलता है। तो इलेक्ट्रिक मोटर आपके इंजन कंबशन के पास लगता है, यानी कि बोनेट के अंदर लगाया जाएगा, जो इलेक्ट्रिक मोटर रहेगा जो आपके इंजन से जुड़ा हुआ होगा। साथ ही साथ इसका जो कंट्रोलर रहेगा वो भी आपकी गाड़ी के पैनल में लगा दिया जाएगा, यानी कि बेस में। और इसका जो बैटरी पैक हो, हो, होता है दोस्तों वो बहुत ही कॉम्पैक्ट है, जो आठ से दस किलोवाट की इसकी बैटरी है, जो कि काफ़ी सफिशिएंट पावर पैदा करती है गाड़ी को मूव करने के लिए, गाड़ी को साठ से सत्तर किलोमीटर की रेंज देने के लिए। जी हाँ, साठ से सत्तर किलोमीटर एक बार फुल चार्ज करने पे ये गाड़ी आपकी चलती है इसमें ईवी से। और ये जो बैटरी है ये आप उसके वॉल सॉकेट से भी चार्ज कर सकते हैं, अपने घर के वॉल सॉकेट से। बैटरी काफ़ी कॉम्पैक्ट है। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि देखिए सीएनजी सिलेंडर तो पूरा बूट स्पेस खा जाता है हैचबैक कार का, पर इसका बैटरी पैक बहुत ही छोटा है, ये बूट में कहीं भी कोने में आराम से फिट हो जाएगा, जिसमें आपका बूट स्पेस बहुत ज़्यादा जो है बच जाएगा। साथ ही साथ जो सीएनजी सिलेंडर होता है उसके अपने थोड़े से डीमेरिट है कि उसका वजन ज़्यादा होता है, जिससे कि रियर सस्पेंशन पे ज़्यादा जोर पड़ता है, बूट स्पेस आपका पूरा का पूरा ऑक्यूपाइड हो जाता है। तो उसके लिए ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट वाली चीज़ है कि रियर सस्पेंशन पे कोई जोर नहीं पड़ेगा क्योंकि बैटरी पैक उतना भारी नहीं है। और साथ ही साथ जो ये पावर पैदा करती है, चालीस हार्स पावर का जो है ये मोटर पावर पैदा करती है, जिससे कि आपकी गाड़ी जो है साठ सत्तर किलोमीटर आराम से रन कर सकती है। और साथ ही साथ ये सबसे ज़्यादा जो काम आने वाली है ये बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में काम आएगी, क्योंकि इसकी जो टॉप स्पीड है, यानी कि आप विदाउट गियर डाले, गियर के बगैर ही आप सिर्फ एक्सेलरेशन पे तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड जो है इससे पा सकते हैं। ये जो इलेक्ट्रिक मोटर होगी थर्टी का इसका स्पीड रहेगा, बट ये आपका काम आएगा सबसे ज़्यादा बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में, यानी कि ट्रैफिक जब लग जाता है तब सबसे ज़्यादा आपका फ्यूल खत्म होता है, सबसे ज़्यादा पेट्रोल और डीजल लगता है। तो ऐसे में जब ट्रैफिक के कंडीशन में आप अपने इंजन को ऑफ करके सिर्फ और सिर्फ इससे मूव कराएंगे तो काफ़ी आपका फ्यूल बचेगा। कंपनी के मालिक जो है खुराना, उनका ये कहना है कि अगर आप अस्सी से सौ किलोमीटर यानी कि डेली अस्सी से सौ किलोमीटर की रनिंग आपकी डेली है, तो आप इसको दो साल में इसका कॉस्ट जो है रिकवर कर लेते हैं बड़ी आसानी से। साथ ही साथ आपको जैसे सिटी में लोकल एरिया में आप इस्तेमाल कर रहे हैं, गली मोहल्ले में या फिर कहीं भी लोकल एरियाज में जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं चला सकते, तो ऐसे में भी ये गाड़ी को जो है बहुत अच्छा पावर पैदा करता है और बहुत अच्छी तरीके से काम करती है ये Hybrid Kit. तो इसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि जो सबसे ज़्यादा है गली मोहल्ले में जब गाड़ी चल रही है या दिल्ली की सड़कों पे, वैसे भी अब पचास से ज़्यादा की लिमिट हो गई है, मतलब पचास से ज़्यादा की लिमिट क्रॉस नहीं कर सकते आप, तो पचास तक की लिमिट हो गई। तो दिल्ली में तो ट्रैफिक ही इतना ज़्यादा है कि आप चालीस भी कहीं क्रॉस करेंगे या पचास भी थोड़ी देर चलाएंगे, दो चार किलोमीटर बाद फिर रेड लाइट आ जाएगी। तो ऐसे में ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है दिल्ली एनसीआर में, जहाँ ट्रैफिक लगता है या जहाँ पर कंजेशन बहुत ज़्यादा है रोड्स पे, तो वहाँ पर एक बहुत बेनिफिशियल किट रहने वाली है दोस्तों। और साथ ही साथ बता दूं कि कंपनी ने अभी इनिशियली तौर पर दिल्ली, महाराष्ट्र, मुंबई और आपका चंडीगढ़ और एक जगह और मैं भूल रहा हूँ, तो उस सब स्टेट्स में अभी इन्होंने स्टार्ट किया इनिशियली। और इनिशियली ये लोग अभी हैचबैक कार्स में, यानी कि प्रीमियम हैचबैक हो गई या नॉर्मल हैचबैक्स जो कार हैं उनमें ये इंस्टॉलेशन कर रही है। इसका जो ऑफिस है ये GHAZIABAD में है दोस्तों, आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं Folks Motor. तो ये एक इनिशिएटिव है और Folks Motor ही नहीं, अब बहुत सारी कंपनीज इसके पीछे पड़ गई हैं, बहुत सारी कंपनीज काम कर रही हैं इसको लेकर के कि कैसे जो है पेट्रोल और डीजल पे डिपेंडेंसी कम की जाए और किस तरीके से हाई स्पीड जो है गाड़ियों को, मतलब हाई स्पीड EV kit बनाई जाए। अभी तो क्या है कि कंपनी, मतलब अगर आप EV एक कार लेते हैं जो कि बहुत एक्सपेंसिव हो जाती है, तो उसमें एक्सपेंसिव में हमारा तर्क ये रहता है कि भाई छः लाख रुपए की आप नॉर्मल कार लें और छः लाख रुपए का पेट्रोल भी नहीं फूकेगा। नॉर्मली लोग बाग पाँच छः साल सात साल गाड़ी चलाते हैं, तो ऐसे में तो हम नॉर्मल गाड़ी ले लें, क्यों चौदह पंद्रह लाख रुपए एक EV पे खर्च करें जिसकी लिमिटेशंस भी हैं, जिसकी लिमिटेशंस ये है कि रास्ते में कहीं अगर आपकी बैटरी ख़त्म हो जाती गाड़ी की तो फिर इश्यूज आएंगे, क्योंकि पेट्रोल से आप चला नहीं सकते, अवेलेबिलिटी अभी चार्जिंग स्टेशंस की उतनी नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में क्या है, चौदह पंद्रह लाख रुपए की गाड़ी लेना वर्थ नहीं समझते काफ़ी लोग। तो और मेरा मानना भी ये कहीं हद तक ठीक है, हालांकि मैं किसी भी चीज़ को ऐसे बढ़ावा नहीं देता कि मैं पेट्रोल को बढ़ावा दे रहा हूँ या पेट्रोल कार को, एक इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट फ्रेंडली ये कार है जिससे इमिशंस बिल्कुल भी पैदा नहीं होता है, जिसे मतलब आपकी गाड़ी जो है बिना धुएं के चला सकते हैं आप, और अपने पर्यावरण में अपने फ्यूचर के लिए अपने बच्चों के लिए योगदान दे सकते हैं एक स्वच्छ हवा का, ताकि वो जी सके स्वच्छ वायु में। कहीं ना कहीं सरकार भी इसमें सब्सिडी भी दे रही है, जैसे ev कार्स पर सब्सिडी भी इसलिए दी जा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपनाया जाए। इसी तरीके से EV किट्स ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पैक्ट बनाई जा रही है और ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ऐसा रखा जा रहा है, उसका प्राइसिंग ऐसी रखी जा रही है ताकि हर कोई इसको अफोर्ड कर सके, हर कोई लगवा सके। EV के अपने फ़ायदे हैं, मतलब EV अगर आप किट लगवाते हैं सीएनजी से, मैं समझता हूँ कि सीएनजी के भी रेट दिनों दिन बढ़ते जा रहे हैं। सीएनजी कहाँ दिल्ली में बारह रुपये किलो, दस रुपये किलो मिला करती थी, आज पचास रुपये किलो दिल्ली में है। साथ ही साथ अन्य स्टेट्स की बात की जाए, जैसे अदर स्टेट्स की, कि आपका उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में और एमपी में कहीं कहीं तो रेट नब्बे रुपये, सौ रुपये, नब्बे रुपये के आसपास भी सीएनजी का पहुंच गया है। तो ऐसे में तो कोई फ़ायदा नहीं नजर आता कि आप सत्तर हज़ार, साठ हज़ार रुपये जो राजस्थान में रह रहा है बंदा, या जहाँ पर भी सीएनजी के प्राइसिंग बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर सीएनजी किट भी लगवाए साठ सत्तर हज़ार रुपये दे करके, और उसके बाद फिर वही नब्बे रुपये या अस्सी रुपये किलो की सीएनजी खरीद करके अपनी गाड़ी को चलाए, तो उससे बस यही फ़ायदा तो हो सकता है कि सीएनजी में थोड़ी सी गाड़ी माइलेज जो है ज़्यादा देती है अगर हम कंपेयर करें पेट्रोल और डीजल के। तो ऐसे में उसकी भी लिमिटेशंस हैं, कंपनीज हैं वो वारंटी भी बहुत ज़्यादा दे रही हैं, जैसे पचास हज़ार किलोमीटर और दो साल की वारंटी आपको मिलती है इस पर।
और साथ ही साथ अब इस किट के जो वारंटी है वो एक्सटेंड करा सकते हैं पाँच साल या एक लाख किलोमीटर तक के लिए। तो इसमें मोटर का कुछ नहीं बिगड़ना, कंट्रोलर का कुछ भी नहीं बिगड़ना, ज़्यादा से ज़्यादा बस क्या होगा कि बैटरी आपकी डैमेज हो सकती है, उसके लिए भी जैसे दो साल की वारंटी दी, एक्सटेंड करा के पाँच साल करा ली तो आपको टेंशन फ्री रहना पाँच साल तक। बाकी फिर भी आप अगर आपको अच्छी लगी है ये किट या फिर इसको लगवाने की आप सोच रहे हैं तो Folks Motor या फिर आप गूगल कर सकते हैं कौन कौन सी दूसरी कंपनीज भी हैं जो दिल्ली एनसीआर में और बाकी स्टेट्स में ये ईवी इलेक्ट्रिक किट जो है लगा करके दे रही है, इंस्टॉलेशन करके आपकी गाड़ी में दे रही है। तो गवर्नमेंट से अप्रूव है, A R A I certified है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ दोस्तों, किसी भी अप्रूव डीलर से ही रेट्रोफिट ये करवाएं आपकी जो ईवी किट होगी, अदरवाइज नहीं तो लेने के देने पड़ सकते हैं, वायरिंग अच्छे से ना हो या कुछ भी चीज़ें, तो सर्टिफाइड डीलर से ही आपको इंस्टॉल करानी है, कहीं भी आप कराएं। तो दोस्तों ये कुछ था। बाकी आपके ईवी से जुड़े कोई भी सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। आप सभी का स्वागत है। दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक बार फिर से दोहराऊंगा कि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब ना करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलता हूँ जल्दी किसी अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और सुरक्षित चलें।